ओम नमः शिवाय, जय महाकाल दोस्तों। सावन के महीने में भक्त शिव जी को प्रसन्न करने के लिए कई तरह के उपाय करते हैं। कहते हैं भगवान शिव को धतूरा सबसे अधिक प्रिय है। शिवलिंग पर रोजाना इसे चढ़ाने से शिव जी प्रसन्न होकर सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। सावन के महीने में धतूरे का ये महा उपाय आज की इस वीडियो में जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये आपकी किस्मत को चमकाएगा। भगवान शिव प्रसन्न होकर आपकी खाली झोली को भरेंगे। ये उपाय कैसे करने हैं सब बताऊंगी। वीडियो अगर पसंद आए तो आप लाइक शेयर करते चलिए। महादेव के भक्त हैं तो कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव लिखना ना भूलें। तो चलिए जान लेते हैं धतूरे का महा उपाय आपको कैसे करना है। दोस्तों, हिंदू धर्म में सावन के महीने को बहुत ही पवित्र माना जाता है। भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए लोग सावन के सोमवार का व्रत रखते हैं। साथ ही भगवान शिव पर भक्त कई चीज़ें चढ़ाते हैं, जिससे खुश होकर भगवान शिव अपने भक्तों की मनोकामनाओं को पूरी करते हैं। इस बार सावन का महीना 4 जुलाई से शुरू हो रहा है और 31 अगस्त तक रहेगा। सावन के महीने में भगवान शिव को धतूरा अर्पित करने से भगवान शिव जल्दी प्रसन्न होते हैं। साथ ही धतूरे के कुछ उपाय करके आप भगवान शिव की कृपा पा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं धतूरे के महा उपाय। सबसे पहला उपाय आपको सोमवार के दिन करना है। धतूरे की जड़ को लाकर अपने घर में रखना है। इसके बाद में आपको माँ काली की पूजा करनी है। उनके बीज मंत्र का 108 बार जाप करना है। ऐसा करने से यदि आपके घर में कोई भी धन संबंधी समस्या है तो वो समस्या आपकी दूर होगी। धतूरा भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है। शिव पूजा में इनके फल और फूल विशेष रूप से चढ़ाए जाते हैं। मान्यता है जो भी वैवाहिक जोड़ा शिव जी पर धतूरे से या फूल से भगवान शिव की आराधना करता है, शिव कृपा से उन्हें जल्द ही संतान सुख की प्राप्ति होती है। शिव की पूजा बिना धतूरे के अधूरी मानी जाती है। धतूरे के फल और फूल चढ़ाने से महादेव जल्दी प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों पर अपनी कृपा बनाए रखते हैं। तो यदि आपके संतान नहीं है तो भगवान शिव पर सावन के महीने में धतूरा जरूर अर्पित करें। संकट दूर करने के लिए आप धतूरे का एक छोटा सा उपाय कर सकते हैं। सावन के महीने में धतूरे की जड़ को लाकर अपने घर में स्थापित कर लीजिए। कहते हैं ऐसा करने से आप पर आने वाला संकट टल जाएगा। यदि आपको लगता है कि आपके घर में कोई बुरी शक्तियां हैं, नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में है, हमेशा लड़ाई झगड़ा रहता है, तो आप काले धतूरे की जड़ को रविवार या मंगलवार के दिन अपने घर में लेकर आइए और इसे अपने घर के मंदिर में रखिए। ऐसा करने से आपके घर में जितनी भी बुरी शक्तियां हैं वो आपके आसपास भी नहीं भटकेंगी और आपके घर की नकारात्मक ऊर्जा भी दूर होगी। सभी परेशानियों से मुक्ति के लिए धतूरे का एक उपाय कर सकते हैं। सावन के महीने में सोमवार के दिन कहा जाता है यदि कोई व्यक्ति धतूरे की जड़ को अपने बाएं हाथ की कलाई में बांधता है तो उसके जीवन में चली आ रही सभी परेशानियां दूर होती हैं। चाहे वो आपकी नौकरी से समस्या हो, आपका बिजनेस हो या आपकी धन से जुड़ी कोई भी समस्या हो, आपके घर में कलह कलेश रहता है, आपकी सभी परेशानियां इस उपाय को करने से दूर होंगी। दोस्तों, यदि आपको बार बार धन की हानि हो रही है, कर्ज आप पर बढ़ता जा रहा है, घर में पैसा आता है पैसा रुकता नहीं है, तो सावन के महीने में शिवजी पर चढ़े यदि धतूरे की जड़ आपको मिलती है तो इसे अपने घर में लाकर तिजोरी में रख लीजिए। अगर आपको मंदिर में कहीं पर धतूरे की जड़ नहीं मिलती है शिवजी पर चढ़ी हुई, तो आप अपने घर में यदि आपके शिवलिंग है तो उस पर आप धतूरे की जड़ को चढ़ाइए और इसे अपनी तिजोरी में रख लीजिए। ऐसा करने से आपको धन की हानि का कभी सामना नहीं करना पड़ेगा। भगवान शिव की कृपा से आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। यदि आपके घर की में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है तो आप एक काम करिए, धतूरे की जड़ को मुख्य द्वार पर लटका दीजिए। ऐसा करने से आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करेगी। लेकिन ध्यान रखें, जब ये धतूरे की जड़ सूख जाए तो आप इसे समय समय पर बदलते रहिए।
इन उपायों को आप कभी भी कर सकते हैं। सावन के महीने में सभी दिन शुभ माने जाते हैं। सोमवार का दिन खासकर भगवान शिव को समर्पित होता है। चाहे तो आप सोमवार को करें या पूरे सावन आप किसी भी दिन इन उपायों को कर सकते हैं। इन उपायों को करने में कोई ज़्यादा खर्च भी नहीं होता है। सावन में हमें कुछ खास चीज़ें भगवान शिव को अर्पित करने से हर समस्या का समाधान मिलता है। तो चलिए जानते हैं सावन माह में भगवान शिव को किन चीज़ों को अर्पित करने से किन फल की प्राप्ति होती है। सावन के महीने में जूही के फूल भगवान शिव को समर्पित करने से घर में कभी भी अन्न और धन की कमी नहीं होती। सावन के महीने में भगवान शिव की पूजा में यदि आप हार श्रृंगार यानी कि परिजात के फूल अर्पित करते हैं तो ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है। माना जाता है सावन माह में भगवान शिव की पूजा में यदि धतूरे का फूल भगवान शिव को आप अर्पित करते हैं तो आपको संतान सुख की प्राप्ति होती है। शास्त्रों के मुताबिक सावन के महीने में भगवान शिव का यदि गन्ने के रस से अभिषेक किया जाए तो ऐसा करने से हर सुख की प्राप्ति होती है। ज्योतिष शास्त्र में सावन के महीने में शिवलिंग का यदि गंगा जल से अभिषेक किया जाए तो आपको मोक्ष की प्राप्ति होती है, सभी पापों से छुटकारा मिलता है। शिव पुराण के अनुसार सावन के महीने में यदि शिवलिंग से दूध का अभिषेक किया जाए तो सभी बीमारियों से छुटकारा मिलता है, आपका स्वास्थ्य ठीक रहता है। सावन के महीने में भगवान शिव पर दूध में यदि आप शक्कर मिलाकर भगवान शिव का अभिषेक करते हैं तो ऐसा करने से बुद्धि तेज होती है। ये उपाय आप अपने बच्चों से भी करवा सकते हैं। किसी को यदि मानसिक रोग है तो उसके लिए भी ये उपाय बहुत ही फायदेमंद है। सावन माह में भगवान शिव का आप दूध में शक्कर डालकर शिवलिंग पर अभिषेक जरूर कराइए। शास्त्र के अनुसार महीने में भगवान शिव का सरसों के तेल से यदि आप रुद्राभिषेक करते हैं तो शनि के अशुभ प्रभाव से छुटकारा मिलता है। आपकी कुंडली के राहु ग्रह दोष भी कम होते हैं। शास्त्र कहता है यदि सावन के महीने में भगवान शिव का शहद से रुद्राभिषेक किया जाए तो व्यक्ति को मान सम्मान मिलता है, ऊंचा पद प्राप्त होता है। साथ ही शहद से शिव जी का अभिषेक कराने से शुक्र ग्रह का अशुभ प्रभाव भी कम होता है। लेकिन आप रुद्राभिषेक भी करा रहे हैं या शिवलिंग पर जल अर्पित कर रहे हैं तो आपको हमेशा बैठकर जल अर्पित करना चाहिए, बैठकर ही रुद्राभिषेक करना चाहिए। खड़े होकर रुद्राभिषेक या जल अर्पित नहीं किया जाता। आपका मुख जल अर्पित करते समय उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए। इसके अलावा यदि दोस्तों आप अपने घर में शिवलिंग है तो आप अपने घर में शिवलिंग की पूजा करते समय इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि आपने शिवलिंग को अपने घर के मंदिर में रखें, शिवलिंग को गमले में ना रखें। शिवलिंग पर जलाभिषेक जब आप करते हैं तो उस जल को किसी गमले में दे दीजिए, यानी कि तुलसी के गमले में आपको बस उस जल को अर्पित नहीं करना है। उस जल का आप घर में छिड़काव कर सकते हैं, अपने खाने में यूज़ कर सकते हैं, उसका आप आचमन कर सकते हैं। इन उपाय को करने से आपका स्वास्थ्य ठीक रहता है, आपके घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर रहती है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सबके लिए यूजफुल होगी। सावन माह के ये बताए गए उपाय आप भी करके अपने जीवन में चली आ रही परेशानियों से मुक्ति पा सकते हैं। भगवान शिव की कृपा से आपको हर संकट से, हर समस्या से, हर परेशानी से मुक्ति जरूर मिलेगी। तो चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।